प्रधानमंत्री, क्योंकि हमारे देश की सबसे बड़ी, तो अब ये प्रधानमंत्री अगर आपको बनने का मौका मिल जाए और आपको धोखा देने, धोखा देना चाहते हैं, आप देश को मतलब लूटना चाहते हैं, बर्बाद करना चाहते हैं, तो क्या करेंगे आप? आपको सबसे अधिक फायदा होगा, इस बात को याद रखिएगा। तो क्योंकि आपके हाथ में तो बहुत कुछ है, इस बात को समझिए। तो अगर आपके हाथ में सब कुछ है तो आप बड़े-बड़े घोटाला कर सकते हैं, वहां से आपको बहुत फायदा। अब ये कोई आम आदमी है जी, वो घोटाला करेगा, गलत काम करेगा तो कितना फायदा कमाएगा वो, कितना फायदा कमाइएगा? आप एक आध लाख रुपया कमा लीजिए गलत करके। लेकिन अगर प्रधानमंत्री ही गलत करना शुरू कर दे तो कितना पैसा कमा सकता है आप सोच भी नहीं सकते। तो ये पद को समझिए जरा कि जैसे ही ऊंचा पद पे लोग जाते हैं और वो स्कैम करना शुरू कर दे, धोखा देना शुरू कर दे, तो वो बहुत पैसा कमा सकते हैं। और जो गलत काम में फंस गया, जिसको गलत काम करने से जो फायदा मिल गया, उनकी आदत लग गई, अब उसको हम सुधारेंगे कैसे? ये सब विशेषताएं हैं। तो सबसे पहली बात है, संघर्ष करने वाला व्यक्ति अपनी मेहनत का सिर्फ भरोसा करता है, सिर्फ मेहनत का ही फल की इच्छा करता है, वह लोभी नहीं होता है। और जो व्यक्ति लोभी बन जाता है वो अपने आप को तो बेच ही देता है, अपना पद का तो बेच ही देता है, उसकी कोई वैल्यू नहीं रह जाती है, वो कितना भी बड़ा बन जाए, ठीक है। एक छोटी झोपड़ी में भी जो रहता है उसको इज्जत, और एक दस तल्ला मकान बना ले, फोर व्हीलर से चले या बढ़िया से चले, उसकी कोई वैल्यू नहीं, इस बात को याद रखिएगा। ऐसे व्यक्ति संघर्ष करते हैं, पैदल ही चले, साइकिल से चले ही, ठीक है, मेहनत करे, लेकिन ये व्यक्ति लोभी नहीं होगा, संघर्ष करेगा, इनको किसी में अट्रैक्शन नहीं होगा कि हाँ कोई बड़ा आदमी है तो उससे जुड़ जाए, कुछ पैसा हमको मिल जाएगा। तो ऐसे ऐसे लोग, ठीक है। तो ज्यादातर तो गलत करने वाले सब यही सब लोभी, जैसे वेश्यावृत्ति जो लोग महिलाएं करती है, तो वो क्या है, लोभी है, वो संघर्ष कभी नहीं करेंगे, वो आराम से बैठे। तो ये सब वो सब जो चोरी करेगा वो संघर्ष करेगा जी, वो आराम से सोचेगा, तो ये सब लोभी होते हैं। अब सबसे बड़ी बात, एक बात मैं बता दूं कि जो लोग गलत कर रहे हैं उनको सबक कैसे सिखाएं और ये कैसे उनको सुधारें, ताकि वो गलत कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं हम उनसे जुड़े हुए हैं और उनका प्रभाव हमारे ऊपर अगर पड़ रहा हो तो उन्हें तो सुधारना तो होगा, ये जरूरत है। बाकी अगर कोई भी प्राणी, मैं ये कहता हूं कि इस समाज का, इस देश का कोई भी व्यक्ति अगर गलत कार्य करता है तो उसका समाज पर प्रभाव पड़ता है, वो डायरेक्टली ना पड़ करके इनडायरेक्टली पड़ता है। इसीलिए हर व्यक्ति को सही कार्य में लगे रहना चाहिए, संघर्ष करना चाहिए, झूठ नहीं बोलना चाहिए, सही कार्य करना चाहिए, अपनी मेहनत पर भरोसा करना चाहिए, ठीक है, दिखावट नहीं करना चाहिए, झूठे झूठे वादे नहीं करना चाहिए। तो ये सब चीजें हैं। लेकिन जो लोग कर रहा है ना, वो तो जिद्दी होगा, आंदोलन भी करेंगे, आप कुछ भी करेंगे, कोई भी हो, मतलब घर में अगर कोई गलत कर रहा है उसको कितना भी आप समझा दे, वो खड़का वो बात आपका सुनेगा ही नहीं, आपको झूठ बोलेगा, उल्टा पलटा बात करेगा, आप पर गुस्सा करने लगेगा। घर का ही हाल देख लीजिए। तो ऐसे व्यक्ति को फिर आंदोलन, बहुत बड़ा स्तर पर आंदोलन होता है। अगर मान लेते हैं कि कोई प्रधानमंत्री गलत कर रहा हो, आंदोलन बहुत बड़ा स्तर पर आंदोलन होता है। अगर मान लेते हैं कि कोई प्रधानमंत्री गलत कर रहा हो, ठीक है, तो वो लोग जनता आंदोलन करते हैं, तभी ये सुधारा जा सकता है, ठीक। तो मारना पीटना, आंदोलन करना, ये सब भी जरूरी है दोस्त, नहीं तो फिर समझ लीजिए क्या होता है।